थाई चिकू में तीन भराइटी होता है ये डेमो प्लांट के लिए हमने लगाया है अगार आप लोग इसका खेती करना चाते है नमस्ते किसन भईयो राकीब एपिल बेड नासरी से स्वगत है जी दोस्तो आज जो प्लांट हम आपको अभी दिखाने जा रहे हैं है ये थाई चिकू प्लांट है जो दो नम से जाना जाता है यह थाइलैंड्न व्राइटी है और इसको लैंक्चा चिकू बोलते है ये लेटेस व्राइटी है थाइ शौदर ये जाई य union चाहिशू है हुँका और इसका देम के लिए हम लोग लगाया है अब लोगोंकों Im तो आप देख लीजिए मेरा जो प्लांट है लगबग दो धाइफिट का असपस हाइट है और यह था एक चिक्कु है यह प्लांट आपको बहुत ही मीठा होता है लंबा होता है आप पूछेंगे इसका कितना तक लंबा होता है देखिए इसका चार से पाचिंची तक हो जाता है लंबा होता है और यह दिख लिए सारे के सारे हम ने देमफलान के लिए लगा रखा है और यह तीन वराइटी है चिकु में एक है कलापत्ती और एक है क्रिक्ट बॉल और यह तीस्टा है थाई चिकु सबसे ज्यादा चलता है इंडिया के अंदर कलापती है अब यह नया लाउंच हुआ है तो यह शुरुवत में इसका फ्रूटिंग जो है गोल होता है और धीर धीरे जैसे बढ़ता है तो अच लंबा होता है कुछ इस तरह से देखने लगता है अगर आप साइस पूचेंगे तो इसका लगवर्ण होता है एक सो शेडियर सो गिनम के असपस इसका उजन होता है इस पूरुट का पूरुट भी देख सकते कभी हमारा प्रेलांट हेल्थी फ्लांट रे और छोटा भी है और पूर्टिंग भी स्टाट है अपूचिंग इस साल में कितने बार होता है यह कि ओल्टेन ऑल शेजनने जैसे सेजन में आपकोफुरुटिंग होता है और समस्ते अधर प्रूटिंग होता है मतलब इसमें एक loting आ हिए और दुसरे-साइट अब देखिएगे तोउसमें इसमें तो इसमें फ्लूरिंग भी आ चुका है देख लेका अच्छा लग रहा है तो यह प्लांट अगर आप खेती करना चाहते हैं तो आप जुरूर इसका खेती किजिएगा क्योंकि मैंने टेमो प्लान के लिए लगाया है अगर मेठा की बात के तो बहुत ही अच्छा मेठा है और इसका प्राइज जो मार्केट सबसे प्राइज है इसका पार पीस आपको लगभग 10-15 रुपी पार पीस भीगता है है अमरे दर क्योंकि अभी अभी अबलेबल नहीं हुआ है कि मार्केट में लंबा वला लेकिन सभी फर्मिंग कर रहा है इस साल में आपको लांच हो जाएगा फ्रूट काने के लिए जैसे हमारा भी फ्रूट आ चुका है अल्रेटी आप फ्रूटिंग भी देखते और आप कुछ इस तरह का आपको फ्रूटिंग देखने लगेगा देख लिजिए कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगा चार से पांच इंच लंबा होता है अमरे चैनल में आप जोरूर सस्केब कर लिजेगा और साथ को पेल आइकोन को दबा दिजेगा और ऐसी कि कभी खुसरत लग रहा है अगर कोई घर पे लगाना चाहते तो भी लगा सकते हैं और यह प्लांट हम ओल ओबर इंडिया सप्लाइब करते हैं तो आजके लिए इतना ही है कि यह लगपक धाई धाई इंची का सपास हुआ है तो आजके लिए नहीं है धन्यबाद